काटोल और नरखेड़ तालुका के लोगों की सुविधा के लिए एक उच्च स्तरीय सिविल कोर्ट शुरू करने की मांग की गई थी। बॉम्बे हाईकोर्ट ने उस मांग को सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दे दी है और प्रस्ताव को आगे की मंजूरी के लिए राज्य सरकार के कानून और न्याय विभाग को भेज दिया गया है। राकंपा नेता विधायक अनिल देशमुख ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को पत्र लिखकर मांग की है कि इस प्रस्ताव को जल्द से जल्द स्वीकृत किया जाए और आगामी बजट में राशि मुहैया कराई जाए। काटोल और नरखेड़ तालुका की विशेषताएं। नरखेड़ तालुका के लोगों को अदालती काम के लिए nagpur आना बहुत परेशानी भरा था। इसके चलते काटोल में ही एक उच्च स्तरीय सिविल कोर्ट की मांग की जाने लगी। उस संबंध में नरखेड़ व काटोल तालुका वकील संघ ने भी मांग की थी। इस मंजूरी को पाने के लिए एनसीपी नेता और जिला परिषद सदस्य सलील देशमुख ने वकील संघों से चर्चा कर समाधान निकालने की कोशिश की। प्रारंभिक स्वीकृति के लिए बॉम्बे उच्च न्यायालय में एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। प्रस्ताव को बॉम्बे हाई कोर्ट कमेटी ने सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दे दी है और इसे आगे की मंजूरी के लिए राज्य सरकार के कानून और न्याय विभाग को भेज दिया गया है। अगर काटोल में उच्च स्तरीय सिविल कोर्ट शुरू किया जाता है तो नरखेड़ और काटोल तालुका के लोगों को भारी नुकसान होगा। इसलिए अगर इसे तुरंत मंजूरी मिल जाती है तो यह कोर्ट जल्द से जल्द शुरू होगा। इसी के चलते अनिल देशमुख ने मांग की है कि राज्य सरकार का कानून एवं न्याय विभाग इस संबंध में आगे की प्रक्रिया शुरू करे और राज्य सरकार से इसकी मंजूरी ले। साथ ही यहाँ भौतिक सुविधाओं के लिए वित्तीय प्रावधान भी उच्च स्तरीय सिविल कोर्ट के अनुमोदन के बाद आवश्यक है। इसी को लेकर अनिल देशमुख ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को पत्र लिखकर आगामी बजट में राशि उपलब्ध कराने की मांग की है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur।